चलिए दोस्तों, आपको कुछ अनोखे तरीके से बताते हैं कि dost ka vilom Shabd क्या होता है और आज की इस वीडियो के अंदर आपको दोस्त के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप दोस्त के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम दोस्त के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हिंदी व्याकरण के अंदर दोस्त का विलोम शब्द दुश्मन माना जाता है। यानी दोस्तों दोस्त का विलोम शब्द दुश्मन होता है और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके कारण से आप भी हमारे साथ दोहराएं कि दोस्त का विलोम शब्द दुश्मन होता है। तो दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि दोस्त किसे कहते हैं, यानी दोस्त का अर्थ क्या है और दुश्मन का अर्थ क्या है। तो आइए दोस्तों हम जानते हैं कि दोस्त का अर्थ क्या होता है। दोस्त का हिंदी में अर्थ होता है मित्र या यार, यानी जो व्यक्ति आपका मित्र है वह आपका दोस्त है। और वहीं पर अगर हम दुश्मन के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों दुश्मन का हिंदी में अर्थ होता है शत्रु या फिर वेरी, यानी जो व्यक्ति आपका शत्रु है वह दुश्मन होता है। तो इस तरह से दोस्तों दोस्त और दुश्मन दोनों विपरीत अर्थ देते हैं, तो इसका मतलब हुआ कि दोस्त का विलोम शब्द दुश्मन होता है। तो दोस्तों आप अब ये अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि दोस्त का विलोम शब्द दुश्मन है और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके कारण से आप भी हमारे साथ दोहराएं कि दोस्त का विलोम शब्द दुश्मन होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि दोस्त का विलोम शब्द क्या होता है। अगर आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।